हेलो दोस्तों, आज हम लोग कन्वेंशनल लोको में जो safety Relay रहता है उसके बारे में जान लेंगे। तो कन्वेंशनल लोको में सात safety Relay रहता है। वो कौन कौन सा है? Q L M, Q L A, Q R S I one, Q R S I two, Q O A and Q O P one and Q O P two. ये सात Relay को बोलता है safety Relay. तो पहले देखिए QLM. ये QLM क्या है ना, ओवर करंट Relay है जो किसको प्रोटेक्ट करता है? फीडिंग पावर सर्किट को प्रोटेक्ट करता है। तो फीडिंग पावर सर्किट का ओवर करंट Relay हो गया QLM। वो QLM का देखिए इलेक्ट्रिकल लोकेशन कहाँ पे है। वो जो रूफ बार से हमारा एच टी केबल डीजे के बाद से आ रहा है और डीजे के बीच में वो रहता है, तो VCB and HT cable के बीच में वो QLM दिया जाता है। और उसका फिजिकल लोकेशन हो गया Relay पैनल में रहता है। और ये Relay नॉर्मली हमारा डी एनर्जाइज स्थिति में रहता है। तो इसका इंटरलॉक डीजे सर्किट में नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक के साथ रहता है। जब ये QLM हमारा एनर्जाइज होता है तब इसका इंटरलॉक डीजे सर्किट में खुल जाता है, उसी कारण से हमारा डीजे ट्रिप करता है। तो ये कब एनर्जाइज होता है ना, WAG5 में जिसका 3900 के वी ए ट्रांसफार्मर रहता है उसमें 325 एम्स में ये एनर्जाइज हो जाता है। और WAG7 loco में 5400 के वी ए ट्रांसफार्मर रेटिंग में ये 450 एम्स में एनर्जाइज हो जाता है। तो ये एनर्जाइज हो जाने से हमारा डीजे ट्रिप करके हमारा लोको को प्रोटेक्ट करता है। तो ये क्या पे रहेगा ना, फीडिंग पावर सर्किट में QLM ओवर करंट से प्रोटेक्ट करता है, VCB and HT cable के बीच में रहेगा। इसके बाद देखिए QLA, QLA हो गया हमारा ऑक्सिलरी पावर सर्किट का ओवर करंट Relay. तो ऑक्सिलरी पावर सर्किट मतलब हो गया TFWA जो हमारा वाइंडिंग रहता है उसका V phase and R no के बीच में एक QLA दिया जाता है। इसका इलेक्ट्रिकल लोकेशन पूछने से ये बोलना होगा TFWA V phase and R no के बीच। और इसका फिजिकल लोकेशन हो गया Relay पैनल में। ये भी नॉर्मली जो safety Relay रहेगा ये सात safety relay normally D energise रहेगा, ठीक है। ये जब एनर्जाइज होगा तब ये डीजे को ओपन करेगा, ठीक है। तो ये नॉर्मली डी एनर्जाइज रहेगा तो इसका normally close interlock DJ circuit में रहेगा। जब एनर्जाइज होगा डीजे सर्किट इसके कारण से ट्रिप करेगा क्योंकि इसका इंटरलॉक खुल जाता है। कब एनर्जाइज होगा? WAG5 loco में ये 1400 एम्स में एंड WAG7 में 2000 एम्स में ये एनर्जाइज होगा, ठीक है।
तो उसके बाद देखिए Q R S I one and Q R S I two, ये हो गया हमारा ट्रैक्शन पावर सर्किट का ओवर करंट रिले, ठीक है। तो क्यू आर एस आई वन हमारा R S I one block के लिए and Q R S I two हो गया हमारा R S I two block के लिए। दो ब्लॉक रहता है R S I one and R S I two. ये आर एस आई क्या काम करता है ना, हमारा लोको को ए सी से डी सी कन्वर्ट करता है। हमारा ट्रैक्शन मोटर डी सी से चलता है कन्वेंशनल लोको में, तो ये डी सी बना के देता है ए सी लेके। तो क्यू आर एस आई वन हमारा हो गया कहाँ पे रहेगा, T F P secondary winding and R S I one के बीच में, and Q R S I two रहेगा सेकेंडरी टी एफ पी जो वाइंडिंग रहता है और आर एस आई टू के बीच में। और इसका नॉर्मली फिजिकल लोकेशन हो गया रिले पैनल में। ये नॉर्मली डी एनर्जाइज रहेगा क्योंकि ये सेफ्टी रिले है, इस, इसका नॉर्मली क्लोज इंटरल रहेगा हमारा डीजे सर्किट में। ये कब एनर्जाइज होगा, ये 3600 एम्प्स में डब्ल्यू जी फाइव में एनर्जाइज होगा एंड डब्ल्यू जी सेवन लोगों में 4000 एम्प्स में ये एनर्जाइज होगा। और ये एनर्जाइज हो जाने से हमारा डीजे ट्रिप करके लोगों को प्रोटेक्ट करेगा। उसके बाद देखिए Q O A, Q O A क्या है ना, ये ऑक्सिलरी पावर सर्किट का पावर सर्किट का अर्थ फॉल्ट रिले है। ये अर्थ फॉल्ट होने से हमारा लोगों को प्रोटेक्ट करता है और ऑक्सिलरी पावर सर्किट पे कोई अर्थ फॉल्ट हो जाने से ये क्यू ओ ए ड्रॉप करके हमारा लोगों को प्रोटेक्ट करता है। तो ये क्या पे रहेगा, देखिए इसका इलेक्ट्रिकल लोकेशन हो गया हमारा वन एंड कनेक्ट रहेगा कहाँ पे, वो जो आरनो रहेगा रोटेटिंग कन्वर्टर, आरनो का न्यूट्रल पॉइंट से हमारा बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल के बीच में एक क्यू ओ ए दिया रहेगा। हमारा जो ऑक्सिलरी पावर सर्किट रहेगा वो खोलने से आप लोगों को पता चलेगा जो आरनो का न्यूट्रल पॉइंट एंड बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल के बीच में क्यू ओ कनेक्ट रहेगा। और इसका नॉर्मली इलेक्ट्रिकल लोकेशन ये हो गया, फिजिकल लोकेशन रिले पैनल हो जाएगा। और ये भी नॉर्मली डी एनर्जाइज रहता है, इसका भी normally close interlock DJ circuit M T DJ branch में रहता है। जब ये एनर्जाइज होता है इसका नॉर्मली क्लोज इंटरलॉक ओपन हो जाता है, इसीलिए डीजे ट्रिप करता है और हमारा लोको को प्रोटेक्ट करता है अर्थ फॉल्ट से। उसके बाद देखिए Q O P one and Q O P two, ये हो गया हमारा ट्रैक्शन पावर सर्किट में कोई अर्थ फॉल्ट हो जाने से हमारा ये ट्रिप करके प्रोटेक्ट करता है। तो ट्रैक्शन पावर सर्किट का अर्थ फॉल्ट रिले हो गया Q O P one and Q O P two. तो क्यू ओ पी वन हमारा आर एस आई वन के नेगेटिव और बैटरी का पॉजिटिव के साथ जुड़ा रहता है, और क्यू ओ पी टू हमारा आर एस आई ब्लॉक का जो आर एस आई टू उसका नेगेटिव एंड बैटरी के पॉजिटिव के बीच में जुड़ा रहता है। ये भी नॉर्मली डी एनर्जाइज रहता है, तो इसका normally close interlock M T D J branch में रहेगा। बट ये जब एनर्जाइज हो जाएगा तब इसका इंटरलॉक खुल जाता है एम टी डी जे ब्रांच से, तो उसी कारण से हमारा डीजे ट्रिप करता है। तो ये साथ हो गया हमारा सेफ्टी रिले। तो कौन कौन देख लेते हैं, Q O P one and Q O P two, Q O A, Q R S I one, Q R S I two, Q L A, एंड हो गया QLM। तो ये वीडियो आप लोग को कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट कोई वीडियो में।